जन्पद अलिगट की अत्रोली 16 मार्ग पर तीज रफ्तार के साथ ही गंगास्त नान करने के बाद लॉट रहे श्रथालू से भरी ट्रैक्टर ट्रोली ने बाइक सवार को पीछे से जोड़ दाचक करमा दी वहीं ट्रैक्टर ट्रोली सड़क किनारी गैरी खाई में पलटकी वहीं भाई के साथ मजार पर जा रही बाइक सवार महिला की ट्रैक्टर ट्रोली के पाहियों तले कुछल करदर दर्द नक मौत हो गई जब की गंगास नान करके लोट रहे श्राथालू ट्रैक्टर ट्रोली निचे फस गये श्राथालू की छीक पुकार की अवाद सुन कर इलाके की लोग मौके पर पहुँचे और सूचना जो है पुलिस को दी सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचे और ट्राक्टर चूली की नीचे फसे लोगों को स्थाने लोगों की मदद से बाहर निकालते हुए आनन फानन में सामुदाइक स्वासर केंद्र अत्रौली में भर्टी कराया गया जहां पर डॉक्टरों ने प्रात्मी कुप्च के बाद खायलों की हालत को चिंता जुनक दिखते हुए अलिगट के मेडिकल कॉलेज ड्राफर कर दिया इसे के साथ ही पुलिस ने मृत महिला के शव का पंचनावा करवाकर शव पोस्मार्टम के लिए फेज़ दिया कि अदिये की लिए अदेडर शवकीन गरकार इसे एक फפेसूर्टम कवोल हैं जिसमें एक महिला बडत इवस्ता मे लाई गई और वाकी गधिनमि महिला का कहा कि र appeal एम तो महिला का नाम मन्जू देवी है वो दानपूर की रहन मई इवाली है मेला का नाम क्या कहा गिरलोगाली है मेला का नाम मन्जु देवी है वो दानपुर की रहने वाई है जिलऑुलै दो को सब्सक्र जो बता यहारए er भाई कि Tossahat और की जो जो हिए तक्टकर तॉल्धी से जो है तकल लगने के बार मर्क्ति हो गई जिनको निये वटीकिती दिए मेला यहाँ आपके पास यहाले के बाद नहीं है यहाँ पर मुर्थ शर्था बर्सना में लाया गैए कि जो है शाय चाहु पर भाभी चोटों के कारब इंकी मिध को मुझा बारदात पही होगी